Hi, welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर 11 सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर क्या कर रहा है, the cross section of a canal is a trapezium in shape. तो यहाँ पर मैंने एक बना लिया है कैनाल, ठीक है, कैनाल जिसका बेस ये मैंने रेड से दिखाया है और ये जो ग्रीन से है वो साइड का एज है, ठीक है, मतलब गहराई ये सबसे जो बॉटम है वो रेड वाला दिखा रहा है, ठीक है, ये बॉटम है और ये गहराई है, ठीक है। और ये जो शेप है इसका ये ऐसे दिया हुआ है, ठीक है, ये शेप है इसका, trapezium shape जो है कैनाल का है, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि if the canal is 10 metre wide at the top, तो टॉप पे जो है ये जो लंबाई है, वाइडनेस है, वो 10 मीटर है, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं कि इसको नोट कर लेते हैं जो दिया हुआ है। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि ये 10 मीटर है, ठीक है, कहाँ पर, टॉप पे ये, ठीक है। और बॉटम पे कितना है, 6 metre, 6 metre wide at the bottom. तो बॉटम है आपका ये 6 मीटर ये, ठीक है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक। और and the area of cross section is 72 metre square. और ये पूरा जो क्रॉस सेक्शन की जो एरिया है, मीन्स ये जो क्रॉस सेक्शन जब होगा इसका, तो जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे क्रॉस सेक्शन करूँ तो ऐसे करूँगा मैं, फिर ऐसे, ऐसे और ऐसे, यही आएगा ना हमेशा। तो ये जो आएगा ये क्या आएगा, हमेशा एक trapezium आएगा। और जो trapezium आएगा तो इसका जो डेप्थ है, डेप्थ मीन्स ये वाली लंबाई, वही फाइंड करना है। और ये पूरा इसका एरिया दे दिया है कि इसकी जो पूरा एरिया है, इसकी एरिया मतलब इसकी एरिया, सब जितने भी क्रॉस सेक्शन होते होंगे वो सारे के सारे क्या होंगे, इक्वल इन एरिया होंगे। तो इसी trapezium की एरिया दे दिया है 72 मीटर स्क्वायर और इसका डेप्थ निकालना है। डेप्थ निकालने का मतलब क्या है, ये वाली हाइट निकालनी है, ये वाली हाइट क्या होगी, ठीक है, ये वाली हाइट क्या होगी, दैट इज द डेप्थ। क्या करेंगे, जो हमारा फार्मूला है वही यूज करेंगे और सॉल्व कर लेंगे। सॉल्यूशन वी हैव, क्या है हमारे पास कि area of the area of the cross section cross section of the canal of the canal is equal to 72 meter square. Okay, 72 meter square आपका दे दिया है। यहाँ पर हम फॉर्मूला लगा लेंगे 1 by two area of cross section of the canal किस किस, किस शेप का है, trapezium shape का है। तो 1 by two into sum of parallel sides, sum of its parallel sides, parallel sides multiplied by distance between them, multiplied by distance between them is equal to कितना आ गया, 72, ये दिया हुआ है पहले से। तो अब यहाँ वैल्यू पुट करेंगे तो one by two into sum of its parallel sides. तो पैरेलल साइड्स क्या है, देखिए टेन सेंटीमीटर बॉटम टॉप पर, टॉप पर वाइडनेस कितना है, टेन सेंटीमीटर है यहाँ पर, सॉरी टेन मीटर है, और बॉटम पर कितना है, सिक्स मीटर है वाइडनेस। तो दोनों यही जो है क्या है, पैरेलल साइड्स का लेंथ है। तो हम यहाँ पर यूज कर लेंगे, तो लिख लेंगे ten plus six, okay, multiplied by distance between them. Distance between them क्या होता है, डेप्थ है, यही आपका डेप्थ है, ठीक है। और डेप्थ नहीं पता हमें, तो यहाँ पर बस लिख लेते हैं depth, depth is equal to हो जाएगा सेवेंटी टू, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा one by two multiplied by ये हो जाएगा sixteen into depth is equal to seventy two. अब यहाँ पर जो है टू सेकेंड टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, और हमारा निकल जाएगा डेप्थ। क्या करेंगे अब, एट से डिवाइड कर देंगे सेवेंटी टू में, सेवेंटी टू में डिवाइड कर देंगे एट से, एट वन जा एट, एट नाइन जा सेवेंटी टू, तो यहाँ पे आ गया नाइन मीटर। तो नाइन मीटर का डेप्थ है, ठीक है, नाइन मीटर गहरी वो कैनाल है। तो इसलिए क्या हो जाएगा, depth of the canal is nine metre, और ये आपको निकालना था। This is your answer, okay. तो thank you so much for watching. यदि आपको समझ में आ गया तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। यदि डाउट नहीं भी है तब भी कमेंट करेंगे तो मेरे लिए अच्छा रहेगा। Thank you so much again, so bye.